हेलो दोस्तों, I am advocate Suresh. इस video में बात करने वाला है कि किस तरीके से आप अपने Pan Card ko अपने Aadhar card se link कर सकते हो, क्योंकि अगर आपने 31 मार्च तक अपने Pan Card ko Aadhar card se link नहीं किया तो जो आपका Pan Card है वो यूजलेस हो जाएगा। यानी कि उस Pan Card से ना तो अपना अकाउंट ओपन कर पाओगे, ना कोई आप डीमैट अकाउंट ओपन कर पाओगे, या कोई भी फाइनेंशियल जिस चीज़ के लिए Pan Card की जरूरत होगी वो वहाँ पे वैलिड नहीं होगा, और जो अकाउंट यहाँ पे आपके चल रहे होंगे वो भी इनऑपरेटिव हो जाएंगे। तो ये करना कैसे है, सिर्फ मैं यहाँ पे एक या 2 मिनट की video होगी जिसमें मैं बिल्कुल लाइव यहाँ पे दिखा देता हूँ कि एग्जैक्ट स्टेप्स क्या है जो कि अपने फॉलो करने हैं। तो चलिए सीधा स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और ये सारा का सारा जो काम है लिंक करने वाला वो अपने मोबाइल फ़ोन पे कर सकते हो। आपको किसी भी एजेंट के पास या किसी भी शॉपकीपर के पास जाकर 150 रुपये देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। जस्ट कुछ ही क्लिक्स में ये चीज़ है आप बिल्कुल आसानी से घर बैठे अपना कर सकते हो। चलिए आपको दिखाता हूँ कैसे करना है। सबसे पहला आपने क्या काम करना है अपने आधार पैन को लिंक करने के लिए, देखिए नीचे आपको video के डिस्क्रिप्शन में मैं एक लिंक दे दूंगा। जैसे लिंक के ऊपर क्लिक करोगे इस तरह का एक पेज आपके सामने आ जाएगा, जहां पे ऊपर भी आपको लिखा हुआ यहाँ पे मिलेगा लिंक your pan, लेकिन यहाँ पर क्लिक आपने नहीं करना है और नीचे आ जाना है और नीचे आ जाना है। क्विक लिंक्स की ऑप्शन आ जाएगी। यह मैं अपने मोबाइल फ़ोन के ऊपर ही कर रहा हूँ, बस मैंने मोबाइल फ़ोन को रोटेट किया हुआ ताकि आपको चीज़ें बड़ी दिख सकें। आपको किसी भी मोबाइल फ़ोन पर आप इसको आसानी से कर सकते हो। और ऊपर लेके जाओगे यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा लिंक आधार, तो ये वाले ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। सिंपल is that. इस ऑप्शन के ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे नया पेज ओपन हो जाएगा। जैसे कि अभी मैंने इसको यहाँ पे क्लिक कर दिया और कुछ इस तरीके का पेज यहाँ पे आएगा जहाँ पे 3 स्टेप्स लिखे रहेंगे, एंटर डिटेल्स, वेरिफिकेशन और यहाँ पे स्टेटस करके ऑप्शन आ जाएगा। ओके, तो अब इसमें आपने क्या करना है, इसको थोड़ा और ऊपर करोगे तो यहाँ पे कुछ यहाँ पे डिटेल्स आएंगी, इसको आप मतलब पढ़ सकते हो। और यहाँ पे नोट लिखा आ रहा है कि नोट में कुछ चीज़ें आपने देखना है कि आधार पैन लिंक करने का किस किस को यहाँ पे एग्जेम्प्ट कराएगा, किन किन को यहाँ पे छूट मिली है। एक तो एनआरआई, जो भी एनआरआईज हैं उनको छूट मिली हुई है, उनको लिंक करने की ज़रूरत नहीं है। जो इंडिया का सिटीज़न ही नहीं है या फिर जिनकी एज है 80 साल से ऊपर टप चुकी है, और कुछ यहाँ पे स्टेट्स है जिनको यहाँ पे जो रेजिडेंस इन असम, मेघालय और जम्मू कश्मीर है उनको यहाँ पे हाल फिलहाल के यहाँ पे क्या है कि एग्जम्पशन मिली हुई है एज पर द यहाँ पे अपडेट। अब आपने क्या करना है, बहुत सारी वीडियोस आपने देखा उसमें लॉगिन करने की ज़रूरत बताई जाती है, लेकिन आपको लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली जो भी आपका Pan Card है वहाँ पे या पैन वाले में जाना, यहाँ पे अपना अपना Pan Card डिटेल डाल देना है, यहाँ पे अपना Aadhaar card का नंबर डाल देना है। जैसे ही आप इन चीज़ों को डाल दोगे और नीचे डालने के बाद यहाँ पे जो वैलिडेट का ऑप्शन है, ये जो ऑप्शन है वो आपका यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ये आपका ब्लू हो जाएगा। मैं आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ।
तो यहाँ पे जैसे मैंने डिटेल्स डाली, जो वैलिडिटी है यहाँ पे ये हाईलाइट हो गया, यानी कि अभी मैं इसको क्लिक कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं क्लिक करके बताता हूँ, वैसे तो मेरा पहले से ही लिंक्ड है, तो यहाँ पे देखना है क्या मैसेज आ जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे मैंने वैलिड पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पे देखिए मैसेज आ गया कि जो मेरा पैन है already linked to given Aadhaar, यहाँ पे जो मैंने डिटेल डाली थी उससे ऑलरेडी लिंक्ड है। क्यों? क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसी लिंक से लिंक करके रखा हुआ है। तो यहाँ पे कुछ एक ऑप्शंस ये भी हैं, अगर आप लिंक करना चाहते हो तो आप फ़ोन पे टेक्स्ट मैसेज भेज के भी कर सकते हो, कुछ अदर ऑप्शंस भी हैं, लेकिन ये जो चीज़ बता रहा हूँ ये बहुत ही बेस्ट है, रिकमेंडेड है और बहुत जल्दी हो जाता है। और जैसे ही आप वैलिडिटी के ऊपर क्लिक करते हो उसके बाद में क्या होगा वो आपको बता। वैलिडिटी वाले के सेक्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको एक नेक्स्ट पेज आ जाएगा जहां पे आपके फ़ोन के ऊपर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपने डाल देना है। ओटीपी को डालने के बाद जो आपका ये है वो सबमिट हो जाएगा और जस्ट कुछ ही टाइम में आपको फ़ोन के ऊपर मैसेज आ जाएगा कि your PAN card and Aadhaar card has been linked together successful, इस टाइप के आपको मैसेज मिल जाएगा और जो आपका काम है वो हो जाएगा। तो कुल मिला के सिर्फ इतना ही काम करना है, कोई भी इसमें ज़्यादा ये नहीं है कि आपको किसी एजेंट के पास या शॉपकीपर के पास आपको जाना पड़े और उनको पैसे देने पड़े अलग से। आप खुद का भी कर सकते हो, अपने फैमिली मेम्बर्स का भी कर सकते हो और सारा का सारा इसी लिंक से हो जाएगा। कोई भी डाउट है, क्वेश्चन है तो कमेंट करके आप पूछ सकते हो। Thank you. और भी आप फॉलो कर सकते हो। बाय।